इंग्लिश कैसे सीखें यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस क्लास में हम इस स्टोरी के एक एक वर्ड का उच्चारण लिखकर इसे ट्रांसलेट करेंगे और इसकी वर्ड मीनिंग आपको लिखकर बताएँगे। लिखने से वो वर्ड मीनिंग आपके दिमाग में ज़्यादा समय तक रहेगी और साथ में हम आपको ग्रामर से जुड़ी, टेंस से जुड़ी छोटी छोटी बातें भी बताएँगे, जिससे आपको इंग्लिश पढ़ने के साथ साथ उसकी मीनिंग भी निकालना आसानी से आ जाए। आज की इस वीडियो में हम ढेर सारी वर्ड मीनिंग्स और सेंटेंसेस को देखेंगे। इसी के साथ आप कर दीजिए इस वीडियो को लाइक और मैं करता हूँ शुरू। english reading, क्योंकि ये वीडियो ट्रांसलेशन के साथ साथ रीडिंग की भी है। Once a ferocious wolf, once एक बार, वंस का मतलब होता है एक बार, एक बार। आ फिरोशस वुल्फ एक खूंखार भेड़िया। आ का मतलब है एक, फिरोशस खूंखार, वुल्फ भेड़िया। ध्यान दीजिएगा, बहुत से भाई हमारे इसे वोल्फ पढ़ते हैं, वो सही नहीं है, इसे वुल्फ पढ़ते हैं। Hunted a lamb, hunted a lamb एक मेमने का शिकार किया। लैम का मतलब होता है मेमना, भेड़ के बच्चे को मेमना कहते हैं। यहाँ पर बी साइलेंट है, इसे हम लैम पढ़ते हैं। हंट का मतलब होता है शिकार करना, शिकार करना। हंटेड है तो शिकार किया, आ एक। Buoyed by his prey, buoyed खुश होकर, बॉयड का मतलब यहाँ पर है प्रसन्न होकर या फिर खुश होकर। बाई हिज प्रे अपने शिकार से, बाई का मतलब यहाँ पर है से, हिज अपने, प्रे का मतलब होता है शिकार। ध्यान दीजिएगा, एक स्पेलिंग होती है पी आर ए वाई, इस प्रे का मतलब होता है प्रार्थना करना, प्रार्थना करना। अगर यहाँ पर ई लगा हो तो इसका मतलब होता है शिकार। हंट का भी मतलब होता है शिकार करना और प्रे का भी मतलब शिकार और शिकार करना दोनों होता है। इट केम, इट केम यह आया, केम का मतलब है आया। केम कम का सेकेंड फॉर्म है, कम का मतलब होता है आना, केम है तो आया। Out of the jungle, out of the jungle, जंगल के बाहर। आउट ऑफ का मतलब होता है के बाहर, जंगल जंगल।
And walked around, and walked around, और चारों तरफ घूमने लगा। यहां पर वॉक का मतलब टहलना या फिर घूमना होगा, अराउंड का मतलब चारों तरफ, चारों तरफ। In open space, in open space, खुली जगह में। ओपन का मतलब है खुली, स्पेस जगह। It saw, it saw, इसने देखा। सॉ का मतलब है देखा। सॉ सी का सेकेंड फॉर्म है। सी का मतलब होता है देखना, सॉ है तो देखा। ध्यान दीजिएगा, देखिए यहाँ पर इट लिखा हुआ है। जानवरों के लिए इट का यूज करते हैं, ही का नहीं। अगर वो पालतू जानवर है तो ही का यूज कर सकते हैं, लेकिन इस तरह के मामलों में हम इट का ही यूज करते हैं। अ बॉय, आ बॉय, एक लड़का। बॉय का मतलब होता है लड़का। उसने एक लड़का देखा। Lying on the grass, lying on the grass, घास पर लेटा हुआ। लाइंग का मतलब है लेटा हुआ, लेटा हुआ। ऑन द ग्रास, घास पर, घास पर। ग्रास का मतलब होता है घास। On the ground, on the ground, जमीन पर। ग्राउंड का मतलब होता है जमीन। It tiptoed, it tiptoed, यह दबे पांव गया। टिपटो का मतलब होता है दबे पांव चलना। टिपटोड है तो दबे पांव चला। To the boy, to the boy, उस लड़के की ओर। एंड और ग्रॉल्ड, और गुर्राया। ग्रॉल का मतलब होता है गुर्राना। ग्रॉल्ड है तो गुर्राया। The frightened boy, the frightened boy, वो डरा हुआ लड़का। फ्राइटेंड का मतलब होगा डरा हुआ, डरा हुआ। बॉय लड़का। टर्न्ड मुड़ा। टर्न का मतलब होता है मुड़ना या फिर पलटना। तो यहां पर टर्न्ड है तो वो मुड़ गया या फिर मुड़ा। His face, his फेस, अपने चेहरे को। यहां पर टर्न का मतलब होगा मोड़ा, उसने मोड़ लिया। His face अपने चेहरे को, फेस का मतलब होता है चेहरा। To the other side, to the other side, दूसरी तरफ। अदर साइड का मतलब होता है दूसरी तरफ, दूसरी तरफ। The wolf said, the wolf said, भेड़िए ने कहा। सेड का मतलब है कहा, सेड से का सेकेंड फॉर्म है, से का मतलब होता है कहना, सेड है तो कहा। To the boy, to the boy, उस लड़के से। नाउ अब, you can't escape, you can't escape, अब तुम नहीं बच सकते। एस्केप का मतलब होता है बचना, कांट एस्केप है तो नहीं बच सकते। यू तुम, नाउ अब। फ्रॉम मी, फ्रॉम मी मुझसे, फ्रॉम का मतलब है से, मी मुझ। बट लेकिन, I will spare you, I will spare you, मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। स्पेयर का मतलब होता है छोड़ना या फिर बख्शना, मैं तुम्हें बख्श दूंगा या फिर छोड़ दूंगा। If you tell me, if you tell me, अगर तुम मुझे बता दो। टेल का मतलब होता है बताना, इफ का मतलब अगर, मी का मतलब जैसा मैंने आपको बताया ऊपर मुझे। थ्री फैक्ट्स, थ्री फैक्ट्स, तीन तथ्यों को। थ्री का मतलब होता है तीन, फैक्ट्स का मतलब तथ्य। That can not be proved wrong, that can not be proved wrong, जो गलत नहीं साबित किए जा सकते। प्रूव का मतलब होता है साबित करना, साबित करना। रॉन्ग का मतलब गलत। यहां पर कैन नॉट बी प्रूव्ड है तो साबित नहीं किया जा सकता, रॉन्ग गलत। He was very frightened, was very frightened.
वह बहुत डरा हुआ था। वॉज का मतलब है था, वेरी बहुत, फ्राइटेंड डरा हुआ। At the sight of the wolf, at the sight of the wolf, भेड़िए को देख करके। एट द साइट ऑफ का मतलब होता है देख करके या फिर के सामने। वह भेड़िए को सामने देखकर बहुत डर गया था। ही शोड, ही शोड उसने दिखाया, हिज करेज, हिज करेज अपना साहस। करेज का मतलब होता है साहस, शोड का मतलब दिखाया। शोड शो का सेकेंड फॉर्म है। शो का मतलब होता है दिखाना और शोड है तो दिखाया। And said boldly, and said और कहा, बोल्डली, बोल्डली निर्भीकता से। बोल्डली का मतलब है निर्भीकता से, निर्भीकता से, उसने निर्भीकता से कहा। The first fact is, the first fact is, पहला तथ्य ये है, दैट कि you have found me, you have found me, तुमने मुझे पाया है या फिर तुमने मुझे ढूंढ लिया है। फाउंड फाइंड का सेकेंड फॉर्म है। फाइंड का मतलब होता है मिलना या फिर पाना या फिर ढूंढना। मी मुझे, तुमने मुझे ढूंढ लिया है। That is very bad, that is very bad, जो बहुत बुरा है। दैट का मतलब है जो, इज है, वेरी बैड बहुत बुरा, बहुत बुरा। The second fact is, the second fact is, दूसरा तथ्य है, दैट कि I should be fearful of you, I should be मुझे होना चाहिए, बी का मतलब होता है होना, शुड चाहिए, मुझे होना चाहिए, फियरफुल, फियरफुल डर से भरा हुआ या फिर डरना। ऑफ यू, ऑफ यू तुमसे, मुझे तुमसे डरना चाहिए। That is foolish of me, that is foolish of me, ये मेरी बेवकूफ़ी होगी। फूलिश का मतलब होता है बेवकूफ़ी, बेवकूफ़ी। अगर मैं तुमसे डरता हूं तो ये मेरी बेवकूफ़ी होगी, ये लड़का ये उससे कहना चाहता था। The third fact is, the third fact is, तीसरा तथ्य है, दैट कि because of your wolfish character, because of के कारण, because of का मतलब होता है के कारण, के कारण या फिर की वजह से, योर वुल्फिश कैरेक्टर, तुम्हारे भेड़ियाई चरित्र के कारण। कैरेक्टर का मतलब होता है चरित्र, वुलिश का मतलब भेड़ियाई, भेड़ियाई। ऑल पीपल, ऑल पीपल सभी लोग, हेट यू, हेट यू तुमसे नफरत करते हैं। ऑल पीपल का मतलब है सभी लोग, सभी लोग, हेट नफरत करते हैं, नफरत करते हैं, यू तुमसे। The wolf thought, the wolf thought भेड़िए ने सोचा। थॉट का मतलब है सोचा। थॉट थिंक का सेकेंड फॉर्म है। थिंक का मतलब होता है सोचना और थॉट है तो सोचा। This boy is bright, this boy यह लड़का, इज ब्राइट तेज है। ब्राइट का मतलब यहां पर होगा तेज या फिर जिसे हम इंटेलिजेंट कहते हैं। एंड करेजस, एंड करेजस और साहसी। करेजस का मतलब होता है साहसी। इंडीड वास्तव में, इंडीड का मतलब होता है वास्तव में, वास्तव में या फिर सच में। ये लड़का वास्तव में तेज और साहसी है। Even in the face of death, In the face of death, यहां तक कि मौत के सामने भी। इन द फेस ऑफ का मतलब होगा के सामने, के सामने। डेथ का मतलब होता है मौत या फिर मृत्यु, इवन का मतलब भी। ही स्पोक, ही स्पोक, उसने बोला। स्पोक का मतलब है बोला। स्पोक स्पीक का सेकेंड फॉर्म है। स्पीक का मतलब होता है बोलना और स्पोक है तो बोला। द फैक्ट्स, तथ्यों को, which can't be proved wrong, which can't be proved wrong, जिसे गलत नहीं साबित किया जा सकता। ध्यान दीजिएगा, ये कांट पढ़ा जाता है जब साथ में हो कैन और नॉट, इसे कांट पढ़ते हैं, कैंट नहीं पढ़ते हैं। ठीक है, अगर ये अलग-अलग हो कैन नॉट, तब इसे कैन नॉट पढ़ते हैं। The fearsome wolf said, the fearsome wolf, उस डरे हुए भेड़िए ने, सेड कहा। फियरसम का भी मतलब होगा यहां पर डरा हुआ, डरा हुआ। बॉय लड़के, यू शोड, यू शोड तुमने दिखाया, करेज साहस, in face of grave danger, in face of grave danger, गंभीर खतरे के सामने। डेंजर का मतलब होता है खतरा, ग्रेव का मतलब यहां पर गंभीर या फिर बहुत ज्यादा, इन द फेस ऑफ का मतलब जैसा मैंने आपको पिछले पेज में बताया सामने। And spoke the truth, and spoke और बोला, द ट्रूथ सच, और तुमने सच बोला। सो इसलिए, सो का मतलब है इसलिए। I let you go, I let you go, मैं तुम्हें जाने दूंगा। ध्यान दीजिएगा, ये I will का शॉर्ट फॉर्म है आई, इसे आई पढ़ते हैं। I let you go है तो मैं तुम्हें जाने दूंगा। गो का मतलब होता है जाना, विल के साथ लेट लगा हुआ है तो जाने दूँगा। उम्मीद करता हूँ इस क्लास में बताई गई वर्ड मीनिंग्स आपको अच्छी लगी होंगी। सबसे अच्छा वर्ड कौन सा लगा इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसी तरह की वीडियोस के साथ साथ ढेर सारी रीडिंग की, ट्रांसलेशन की और बहुत से इंग्लिश सीखने वाली वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो किसी न किसी अपने एक दोस्त को, मित्र को, परिवार वाले को शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।